चानक के समसाम के विशेश में आप सभी का स्वागत है हमारा आज का विशे है लोगतंत्र सूचकांग 2020 चली देखते हैं यह विशेश चर्चा में क्यों है लोगतंत्र सूचकांग 2020 की व्याश्विक रेंकिंग में भारत को 53 वा स्थान मिला है और यह सूचकांग The Economist Intelligence Unit द्वारा जारी किया गया है इस वर्ष इस सूचकांग का सिर्शक Democracy in Sickness and in Health है तो चली देखते हैं इस सूचकांग में भारत की सिपी क्या रही The Economist Intelligence Unit ने कहा है कि भारत में प्राधिकारियों के लोगतंत्रिक मुल्यों से पीछे हटने और नागरिकों की सवतंत्रता पर कारवाई के कारण देश में 2019 के तुलना में 2020 में लोगतंत्र की स्तिती खराब होई है भारत इस सूची में अपने अधिक्तर पडोसी देशों से उपर है भारत को 2019 में इसमें 6.9 अंग मिले थे जो 2020 में घटकर 6.61 हो गए है और विश्व भर में 167 देशों में लोगतंत्र की मौजूदा स्तिती के बारे में इस सूच का अंग में विस्तार से बताया गया है भारत की वैश्विक रैंकिंग 2014 में जहां 27 स्थान पर थी वो इस वर्ष गिरकर प्रेपन में स्थान पर हो गई है भारत को 2014 में इसमें 7.92 अंग मिले थे और उसे अभी तक के मिले हुए ये सर्वाधिक अंग भी है E.I.U. की रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत और थाइलेंड दो ऐसे देश हैं जहां की रैंकिंग इसलिए गिरी है तो कि यहां प्राधिकारियों ने लोगतांत्रिक मुल्यों से पीछे हटकर कारे किया और नागरिकों की अधिकारों पर कारवाई की जिस से उनकी स्वतंतरता का हनन्द हुआ इस रिपोर्ट में कुछ मुद्दों को लेकर भारत की आलोचना भी की गई है जैसे कि इसमें कहा गया है कि भारत की वर्तमान सरकार भारतीए नागरिकता की अवधार्णा में धार्मिक तत्तों को शामिल कर रही है इसे कई आलोचक भारत के धर्मिल प्रीक्ष आधार को कमजोर करने वाला बता रहे हैं इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि कोविड वाइरस वेश्विक महामारी से निपटने की जो तरीके अपनाए गए उससे 2020 में नागरिकों के हदिकारों का हनन्द हुआ और भारत इस सूची में पहले की स्थिती से खराफ स्थिती में आ गया भारत 2019 में इस सूचकांग में 51 में स्थान पर था तो चलिए अब देखते हैं इस सूचकांग के आधार पर विश्व की स्थिती इस सूचकांग में नौर्वे को शिर्स्थान पर रखा गया है और इस सूचकांग में नौर्वे के बाग आइसलेंड, स्वीडन, न्यूजिलेंड और कैनेडा सिर्ष पांच देशों में शामिल है लोगतंत्र सूचकांग में 167 देशों में से 23 देशों को पूर्ण लोगतंत्र, 52 देशों को तुर्टी पूर्ण लोगतंत्र, 35 देशों को विश्रित लोगतंत्र और 57 देशों को सत्तावादेश शाषन के रूप में वर्गी कृत किया गया है भारत को अमेरिका, फ्रांस, बेल्जियम और ब्राजिल के साथ तूटी पूर लोगतंत्र के तौर पर वर्गी कृत किया गया है भारत के पडोसियों में से श्रेलंका इसमें 68 नमबर पे है, बांगलादेश 76 स्थान पर है, भूटान 84 में और पाकिस्थान 105 में स्थान पर इस सुचकांग में है श्रेलंका को इसमें त्रूटीपूर लोगत्र की श्रेणी में रखा गया है जबकि बांगला देश, भुटान और पाकिस्तान मिश्रित शाषन श्रेणी में आते हैं अफगानिस्तान इस सूचकांक में 149 स्थान पर है और उसे सत्तावादी शाषन के रूप में वर्गिकरत किया गया है एशिया और उस्ट्रेलिया छेत्र के देश न्यूजीलेंड को इस सूचकांक में 4 स्थान मिला है लेकिन इसी छेत्र के देश उत्री कोरिया को अंतिम 167 स्थान भी मिला है एशिया की तीन देश जापान, दक्षन कोरिया और ताइवान 2019 की तुलना में इस सूची में उपर आ गए है और उस्ट्रेलिया को भी इसमें पूर लोगतंतर का दरजा मिला है आस्ट्रेलिया इस सूचांग में नोमे स्थान पर भी है इस सूचांग में एशिया की स्तिती के बारे में भी बात की गई है एशिया के बारे में इसमें कहा गया है कि एशिया के ओस छेत्री अंक में 2013 के बाद सरवादिक गिरावट इस वर्ष देखी गई है और इसका कारण कोरोना वाइरस महामारी से निपटने के लिए दुनिया भर में जो तरीके अपनाएं गए वो हैं दुनिया भर में कोविट से निपटने के लिए अपने नागरिकों पर सभी देशों ने पावंदियां लगाई थी एशिया के तीन देशों का 2020 में पूर्ण लोगतंतर देशों की श्रेणी में आना और पश्चिमी यूरोप के दो देशों फ्रांस और पूर्टगाल का इससे बाहर हो जाना ये बताता है कि कोरोना वाइरस ने ताकत के वेश्विक संतुलन के पश्चिम से पूर्व की और की तुलना में बहतर है चलिए देखते हैं आज का प्रश्ण आज का प्रश्ण है लोगतंत्र सूचकांग 2020 से सम्मंदित कत्नों पर विचार कीजिए कथन एक इसमें भारत वेश्विक रैंकिंग में 23 में स्थान पर है कथन दो यह सूचकांग दा एकॉनमिस्ट आप अपने उत्तर कमेंट सेक्षन में दे सकते हैं आप सभी के जवाब का इंतजार रहेगा आए देखते हैं आप पिछले वीडियो में पूछेगे प्रश्ण को पिछले वीडियो में जो प्रश्ण पूछा गया था उसका सही जवाब है विकल्प B इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं पर हम विराम देते हैं फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद